विधानसभा बजट बैठकों के संचालन को लेकर विधानसभा अध्यक्ष गड्डम प्रसाद कुमार की अध्यक्षता में बीएसी की बैठक संपन्न हो गई है। इस बैठक में कार्य दिवसों और बैठकों के एजेंडे को अंतिम रूप दिया गया है। मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी के साथ डिप्टी सीएम भट्टी विक्रमार्क, श्रीधर बाबू, brs के कडियम श्रीहरि, बीजेपी से महेश्वर रेड्डी, एमआईएम से बलाला और सीपीआई से कुन्नमेननी सांब शिवराव मौजूद थे। इस मौके पर बीएसी ने चार दिनों तक बैठकें करने का फैसला किया। नौ को राज्यपाल के भाषण पर बहस, दस को बजट, बारह और तेरह को वित्त विधेयक पर बहस। उधर बीएसी की बैठक के दौरान दिलचस्प नजारा देखने को मिला। केसीआर की जगह हरीश राव बैठक में आए। केसीआर ने पहले ही बता दिया था कि हरीश उनकी जगह लेंगे। हालांकि मंत्री श्रीधर बाबू ने हरीश के आगमन पर आपत्ति जताई। राज्यपाल तमिलिसाई ने Telangana विधानसभा की बजट बैठक को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि Telangana राज्य का गठन युवाओं के बलिदान से हुआ है। उन्होंने कहा कि यह सरकार उन पार्टियों और व्यक्तियों की आभारी है जो Telangana के गठन में साथ आए। उन्होंने कहा कि सरकार Telangana को देने के लिए तत्कालीन मनमोहन सरकार की आभारी है। उन्होंने कहा कि सरकार राज्य के निर्माण में सोनिया गांधी की ऐतिहासिक भूमिका को याद कर रही है। महिलाएं मुफ्त यात्रा के जरिए अब तक पंद्रह करोड़ यात्राएं कर चुकी हैं। उन्होंने कहा कि सरकार टीएसपीएससी के माध्यम से दो लाख नौकरियां भरने के लिए प्रतिबद्ध है। धरनी समिति के माध्यम से जमीन संबंधित मामले सुलझाए जाएंगे। वित्तीय अनुशासन और पारदर्शिता बनाए रखने के लिए brs की प्रशंसा की गई। पिछले सरकारी अधिकारियों को एक श्वेत पत्र के माध्यम से जनता को सूचित किया गया था। दावोस बैठक में चालीस हजार करोड़ रुपए के निवेश पर सहमति बनी।
Commitment to serve as the people's servants in a true democracy. The Prajavani program, the government's first step in this direction, embodies the essence of people's governance, providing a platform for citizens to express their concern and concerns and seek redressal. Telangana was born out of the aspirations of 4 crore people and the sacrifices of the youth and the relentless struggles of students. Our governance is rooted in the responsibility to honor those sacrifices, and our aim is to govern in alignment with the desires of civil society. The government expresses gratitude to all those parties and leaders who played a pivotal role in the creation of Telangana, especially acknowledging the efforts of the then UPA government and the Prime Minister Dr. Manmohan Singh. This government conveys that it is indebted to Mrs. Sonia Gandhi for her instrumental role in this historic process. As promised during the elections, the government is committed to realizing the six guarantees for the welfare and development of our people.
The two guarantees have already been implemented.
Deputy CM Bhatti Vikramarka और मंत्री श्रीधर बाबू को आदिवासी कल्याण मंत्री सीतक्का ने मेडराम सम्मक्का सारलम्मा जतरा आने का निमंत्रण दिया। सम्मक्का सारलम्मा ने मेले का निमंत्रण पत्र प्रस्तुत किया और मंत्रियों को शॉल ओढ़ाकर सम्मानित किया। मेडराम महाजात्रा 21 से 24 फरवरी तक आयोजित किया जाएगा। इस मेले का आयोजन राज्य सरकार कर रही है, जो कांग्रेस सरकार के सत्ता में आने के बाद पहली बार आयोजित किया जा रहा है। सीतक्का कोंडा सुरेखा मेले के प्रबंधन की जिम्मेदारी मंत्रियों ने अपने कंधों पर ली है। मंत्री सीतक्का, जो उसी मुलुगु निर्वाचन क्षेत्र से प्रतिनिधित्व करती हैं, ने मेडराम में अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है। मंत्री कोंडा सुरेखा ने brs एमएलसी कल्वकुंटला कविता की टिप्पणियों की आलोचना की है। कहा कि कविता का बयान भूत वेद पढ़ने जैसा है। सुरेखा ने कविता की कांग्रेस शासन की आलोचना और टीएसपीएससी के अध्यक्ष के रूप में महेंद्र रेड्डी की नियुक्ति का प्रतिवाद किया, जो भ्रष्टाचार से दूषित है। उन्होंने सवाल किया कि अगर महेंद्र रेड्डी पर भ्रष्टाचार किया है तो brs सरकार ने उन्हें डीजीपी क्यों नियुक्त किया। उन्होंने कहा कि Telangana राज्य को brs सरकार ने बर्बाद कर दिया है। पूर्व मंत्री हरीश राव ने बीएसी से बाहर आकर सफाई दी। उन्होंने कहा कि वह अध्यक्ष की अनुमति से ही बीएसी गए थे, जिन्होंने कहा कि सत्ता पक्ष के लिए सदस्यों ने बीएसी में जाने पर आपत्ति जताई। उन्होंने कहा कि कम से कम मंत्री प्रजावाणी कार्यक्रम में नहीं जा रहे हैं। उन्होंने राज्यपाल से झूठ बोला कि छह में से दो गारंटी लागू कर दी गई है। आपने राज्यपाल को आरोग्यश्री के बारे में क्यों नहीं बताया? brs party की ओर से विधायक कडियम श्रीहरि बीएसी की बैठक में शामिल हुए। इस मौके पर उन्होंने टिप्पणी की। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री के बयान के कारण congress party के हारे हुए विधायक सरकारी कार्यक्रमों में भाग ले रहे हैं, प्रोटोकॉल का उल्लंघन हो रहा है। उन्होंने कहा कि ऐसी घटनाओं से कानून व्यवस्था की समस्या आ रही है। एमएलसी कविता ने सत्ता में आने के बाद भी झूठ नहीं छोड़ने पर कांग्रेस की आलोचना की। उन्होंने कहा कि सीएम रेवंत रेड्डी का राष्ट्रगान के बारे में बात करना हास्यास्पद है। उन्होंने एक बार भी जय Telangana नहीं कहने के लिए सीएम रेवंत रेड्डी की आलोचना की। सिंगरेनी जॉब फेयर के दौरान सीएम रेवंत रेड्डी और डिप्टी सीएम भट्टी विक्रमार्क की टिप्पणियों के बाद एमएलसी कविता ने हैदराबाद में अपने आवास पर मीडिया से बात की। सीएम ने कहा कि Telangana माता की प्रतिमा उनके जैसी है, तो इस पर उन्होंने कहा कि वह भी Telangana की बेटी ही तो है। हालांकि मुख्यमंत्री Telangana माता की मूर्ति के बारे में क्या बात कर रहे हैं। कविता ने टीएसपीएससी के अध्यक्ष महेंद्र रेड्डी को तत्काल हटाने की मांग की।
उन्होंने कहा कि उनके खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोप हैं। उन्होंने कहा कि इस संबंध में वह जल्द ही राज्यपाल से मिलेंगे। वे पूर्व डीजीपी के खिलाफ न्यायिक जांच चाहते हैं। उन्होंने याद दिलाया कि रेवंत रेड्डी ने अतीत में महेंद्र रेड्डी के साथ दुर्व्यवहार किया था। आरोप है कि आंध्र के एक व्यक्ति को टीएसपीएससी का सदस्य नियुक्त किया गया है। राजनीतिक पृष्ठभूमि वाले पालवाई रजनी को सदस्य के रूप में कैसे नियुक्त किया जा सकता है?
124 एल्विन कॉलोनी डिवीजन के तहत एलम्मा बंडा अंबेडकर नगर में हिंदू कब्रिस्तान में कुछ अतिक्रमणकारी शामिल हो गए हैं और पखुड़ियों से बाड़ लगाकर कब्रिस्तान पर कब्जा करने की कोशिश कर रहे हैं। मामले की जानकारी मिलने पर सेरेलिंगमपल्ली के विधायक आर के पुड़ी गांधी और स्थानीय नगर सेवक डोडला वेंकटेश गौड़ ने कब्रिस्तान का निरीक्षण किया।
स्थानीय नेताओं ने पुलिस विभाग और संबंधित अधिकारियों को अवैध रूप से बनाई गई बाड़ को तुरंत हटाने का आदेश दिया है। उन्होंने कहा कि कब्जाधारियों की अनदेखी नहीं की जाएगी, उन पर कानूनी कार्रवाई कर उचित कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि पूर्व में इसी कब्रिस्तान में बुनियादी सुविधाएं उपलब्ध कराने के लिए शिलान्यास किया गया था। उन्होंने कहा कि कब्रिस्तान के प्रवेश द्वार, आंतरिक सड़कें, वॉकिंग ट्रैक और कब्रिस्तान में पौधारोपण और एक उद्यान विकसित करने के लिए जल्द ही कदम उठाए जा रहे हैं।
विधायक देवी रेड्डी सुधीर रेड्डी ने लिंगोजीगुड़ा डिवीजन के अंतर्गत कई कॉलोनियों का दौरा किया। 27 लाख करोड़ रुपए की लागत से विभिन्न विकास कार्यों का शिलान्यास किया गया।
इसके अलावा सुधीर रेड्डी ने green park colony road number एक से सत्रह तक सीसी रोड के मरम्मत कार्य का शिलान्यास किया। उन्होंने कहा कि पिछले सप्ताह कलेक्टर की बैठक में ग्रीन पार्क कॉलोनी की एफटीएल समस्याओं के बारे में बताया गया था। उन्होंने कहा कि जल्द ही समाधान निकलेगा। सुधीर रेड्डी ने कहा कि कलेक्टर ने सकारात्मक प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि विधानसभा क्षेत्र की प्रमुख समस्याओं का एक एक कर समाधान किया जाएगा। उन्होंने यह भी कहा कि शिलान्यास का काम तुरंत शुरू कराया जाए।
गोशा महल से बीजेपी विधायक राजा सिंह ने कहा कि पार्टी उन्हें जहीराबाद से संसद का चुनाव लड़ने के लिए कह रही है, लेकिन उसे संसद चुनाव में कोई दिलचस्पी नहीं है। संसद चुनाव जल्द ही आ रहे हैं। बीजेपी सत्रह लोकसभा सीटों पर मजबूत उम्मीदवार उतारने की कोशिश कर रही है। इसी के तहत जहीराबाद में राजा सिंह का नाम अनादिकाल से सुना जाता रहा है, लेकिन विधानसभा चुनाव में उन्होंने गोशा महल से चुनाव लड़ा और जीत हासिल की।
इसी संदर्भ में राजा सिंह ने जहीराबाद लोकसभा से चुनाव लड़ने के मुद्दे पर प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि पार्टी उनसे चुनाव लड़ने के लिए कह रही है, उन्हें कोई दिलचस्पी नहीं है। उन्होंने कहा कि वह करीमनगर लोकसभा क्षेत्र में बंडी संजय के लिए प्रचार करेंगे। अगर किशन रेड्डी बुलाएंगे तो वह सिकंदराबाद में भी प्रचार करने को तैयार हैं। उन्होंने कहा कि उन्हें विधानमंडल दल के नेता पद में कोई दिलचस्पी नहीं है। उन्होंने टिप्पणी की कि बेहतर होगा कि पार्टी से जीतने वाले आठ लोगों में से किसी एक को फ्लोर लीडर बनाया जाए। फ्लोर लीडर ने कहा कि घोषणा में देरी ठीक नहीं है, क्योंकि हम बीसीसीएम के नारे के साथ चुनाव में आए थे, इसलिए भाजपा के राष्ट्रीय नेतृत्व ने कहा कि बीसी विधायक को फ्लोर लीडर नियुक्त किया जाना चाहिए।
एबीवीपी के तत्वाधान में लंबित शुल्क प्रतिपूर्ति बकाया दिलाने को लेकर धरना का आयोजन किया गया। इस मौके पर सरकार का पुतला फूंका गया।
इस मौके पर एबीवीपी के प्रदेश कार्य समिति सदस्य अक्यारी महेश ने कहा कि यह शर्म की बात है कि राज्य में कांग्रेस सरकार बनने के दो महीने बाद भी छात्रों की छात्रवृत्ति जारी नहीं की गई है। बेरोजगार छात्रों ने वोट दिया और जीत गए तो उन्होंने कहा कि सत्ता में आने के बाद इस सरकार ने छात्रों को बेसहारा छोड़ दिया है। उन्होंने कहा कि फीस प्रतिपूर्ति लंबित रहने से गरीब मध्यम वर्ग के छात्र छात्राओं को उच्च शिक्षा से वंचित रखा जा रहा है। उन्होंने चेतावनी दी कि यदि लंबित शुल्क प्रतिपूर्ति का बकाया शीघ्र जारी नहीं किया गया तो वे आंदोलन शुरू कर देंगे।
गड्डी अनाराम मंडल के बस्ती में बीजेपी नेताओं के लिए पोदाम पदंडी कार्यक्रम का आयोजन किया गया। बस्ती चलो कार्यक्रम के तहत गड्डी अन्नाराम के नगर सेवक बद्दम प्रेम महेश्वर रेड्डी ने विभिन्न मतदान केंद्रों पर नरेंद्र मोदी प्रशासन और कल्याणकारी योजनाओं के बारे में बताया।
त्यागराज नगर कॉलोनी में बूथ सदस्यों के साथ स्वच्छ भारत का आयोजन किया गया। बाद में उन्होंने विभिन्न कॉलोनियों के निवासियों को इकट्ठा किया और उन्हें पैम्पलेट सौंपे। इस मौके पर उन्होंने कॉरपोरेट कॉलोनी के निवासियों की समस्याओं के बारे में जानकारी ली। उन्हें केंद्र सरकार द्वारा गरीबों के लिए लाई गई योजनाओं के बारे में विस्तार से बताया जाए। आगामी संसदीय चुनाव को देखते हुए कार्यकर्ताओं और बूथ अध्यक्षों को यह भी निर्देश दिया गया है कि वे अपने बूथ पर सभी लोगों को बीजेपी के कार्यक्रमों और नरेंद्र मोदी के बारे में बताएं।
माधापुर में मेडिकवर डॉक्टरों ने बैठक की। मेडिकवर डॉक्टर संपूर्ण घोष ने कहा कि कॉक्लियर इम्प्लांट जन्मजात श्रवण हानि वाले बच्चों को नया जीवन दे सकता है।
पिछले छह महीने में श्रवण हानि से पीड़ित कई बच्चों और वयस्कों के लिए 10 से अधिक कॉक्लियर प्रत्यारोपण सफलतापूर्वक किए गए हैं। उन्होंने कहा कि मेडिकेयर हॉस्पिटल वित्तीय बाधाओं के बावजूद जरूरतमंद बच्चों को जीवन बदलने वाली सर्जरी प्रदान करने के लिए आगे आया है। कॉक्लियर इम्प्लांट में एक उपकरण का सर्जिकल इम्प्लांटेशन शामिल होता है। ऐसा कहा जाता है कि यह सुनने में असमर्थ लोगों को सुनने में सक्षम बनाता है और यह भी गंभीर रूप से सुनने में अक्षम लोगों की मदद करता है।
వర్ల్డ్లో ప్రతి థౌజండ్ బర్త్లో టూ టు త్రీ చైల్డ్కి బాగా హియరింగ్ ప్రాబ్లం వస్తుంది. అది world statistics. Whereas in India same statistics goes high, one point six to eight పిల్లలకి సివియర్గా హియరింగ్ ప్రాబ్లం వస్తుంది పుట్టినప్పుడు. So in the South East Asian countries and the India the problem, the burden is even more.
Now why we are discussing about cochlear implant is, you know about pacemaker, knee implant, many other implants are there in human body. Among them, cochlear implant is one of the most successful implant. Reliability and the success rate is 99%.
मदिगा छात्र नेताओं ने ओयू के आर्ट्स कॉलेज में Telangana के सीएम रेवंत रेड्डी के चित्र का दुग्धाभिषेक किया है। उन्होंने उस महत्वपूर्ण समय में राज्य सरकार की ओर से एक विशेष वकील नियुक्त करने के लिए सीएम रेवंत रेड्डी को धन्यवाद दिया, जब एससी वर्गीकरण के मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ में दलीलें दी जा रही हैं। मदिगा और मदिगा उपजातियों के छात्रों की ओर से हम सीएम रेवंत रेड्डी को धन्यवाद देते हैं। उन्होंने कहा कि यह खुशी की बात है कि congress party एससी वर्गीकरण के लिए आगे आई है, जो तीन दशकों से मदिगा और उपजातियों की इच्छा रही है। सीएम रेवंत रेड्डी ने अपने राजनैतिक शासनकाल के दौरान हमेशा मदिगा और एससी वर्गीकरण संघर्षों का समर्थन किया है और Telangana में सामाजिक न्याय के लिए खड़े रहे हैं। बंडी संजय के सांसद चुने जाने के बाद करीमनगर में कोई नया पैसा नहीं लाया गया। मोदी सरकार करीमनगर में कुछ भी नहीं लाई है। यह आरोप brs और congress party के नेताओं और पार्टी कार्यकर्ताओं ने हर राजनीतिक मंच पर लगाया है। पिछले कुछ दिनों में बैठकें bjp के राष्ट्रीय महासचिव और सांसद संजय कुमार इन आरोपों की जांच के लिए तैयार हैं। हालांकि वे पहले से ही संबंधित दलों के नेताओं के आरोपों का साहसपूर्वक जवाब दे रहे हैं। congress और brs नेता चुनावों के लाभ के लिए बार-बार आरोप लगा रहे हैं, इसीलिए वे इन सब का जवाब देने के लिए तैयार हैं। उसी के तहत करीमनगर संसद के अंतर्गत आने वाले प्रत्येक गांव केंद्र सरकार ने कितना फंड खर्च किया है, क्या-क्या कार्य किए हैं, कल्याणकारी योजनाओं से कितने लोगों को लाभ हुआ है। आईएएस साधन प्रभाग के अंतर्गत लक्ष्मी नगर कॉलोनी में दो करोड़ रुपए की लागत से नवस्थापित थीम पार्क जनता के लिए उपलब्ध हो गया है। थीम पार्क का उद्घाटन याकूतपुरा विधायक जफर हुसैन और प्रभागीय नगर सेवक जंगम श्वेता मधुकर रेड्डी ने किया।
विधायक जफर हुसैन ने कहा कि आसपास के लोगों को आनंद देने के लिए थीम पार्क बनाना सराहनीय है। उन्होंने कहा कि थीम पार्क हर उम्र के लोगों के मनोरंजन के लिए बनाया गया, चाहे वे युवा हों या बूढ़े। उन्होंने कहा कि थीम पार्क को आश्चर्यजनक रूप से विकसित किया गया है और पार्क को देखकर कुछ देर यहां बैठने का मन करता है। इस कार्यक्रम में कॉलोनी वेलफेयर एसोसिएशन के अध्यक्ष चंद्रशेखर रेड्डी, महासचिव रविंद्र रेड्डी, उपाध्यक्ष बालकृष्ण गौड़, कॉलोनी निवासी और जीएचएमसी अधिकारियों ने भाग लिया।
Lakshmi Nagar IS Sadan division Yakutpura assembly constituency में एक थीम पार्क का इनाग्रेशन किया गया, जिसकी लागत यानी अमाउंट टू करोड़ रुपीस है। ये थीम पार्क के अंदर यहाँ पर सब चीज़ की फैसिलिटीज़ है। इसके अंदर ख़ास तौर से कॉलोनी के लोगों के लिए वॉकिंग ट्रैक भी है, दूसरे बैठने के लिए गज़ीबो भी है और पूरे का पूरा थीम पार्क है। लाइटिंग का अरेंजमेंट है। कुछ काम अभी पेंडिंग है, उसको भी मैंने ख़ास प्रॉमिस किया हूँ कि काम को कंप्लीट करवा दिया जाएगा as early as possible. Colony के लोगों का जो इंसिस्ट था कि यहाँ के रोड्स डैमेज है और कुछ और एमिनिटीज़ की ज़रूरत है, तो मैं इन लोगों को एश्योरेंस देना चाहता हूँ कि बहुत जल्द ऑफिसर्स के साथ विज़िट करके पूरे कॉलोनी के काम टेकअप करेंगे। मेरे साथ में मधुकर रेड्डी साहब मौजूद है और यहाँ के मुकामी कारपोरेटर श्वेता मधुकर रेड्डी मैडम भी मौजूद है और इंशाअल्लाह ताला मैं यहाँ का जितना भी I S सदन का जो भी जो भी वर्क है उसको मैं देखते हुए वो काम को जल्द से जल्द आगे बढ़ाऊँगा और जो सैंक्शन वर्क है उसको इमीडिएट स्टार्ट करने के लिए बहुत जल्दी रिव्यू मीटिंग लेके वो काम को भी कंप्लीट कराया जाएगा। आज के इस प्रोग्राम के अंदर जितने लोग आए हैं इन सब का मैं थैंक्स अदा करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि हम लोग यकीनन हमारी पार्टी के प्रेसिडेंट असदुद्दीन ओवैसी साहब है और लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी साहब है, इन लोगों की ख़ास निगरानी के अंदर हमको काम को आगे बढ़ाएंगे और हम काम करते रहेंगे। मैं सबको जितने भी यहाँ के सराउंड कॉलोनीज़ के भी लोग हैं उनको ये कहना चाहता हूँ, काम में आप सोचने की ज़रूरत नहीं है, काम कराना हमारा ही मेन इंटेंशन रहता और इसको हम आगे बढ़ा के काम करेंगे। Thank you so much.
पिछले साल 31 दिसंबर को Telugu television digital OTT media industry के 24 शिल्प महासंघों के चुनाव भव्य तरीके से हुए थे। इस अवसर पर महासंघ के नए अध्यक्ष के रूप में कोयलामुड़ी राकेश, महासचिव के रूप में पुट्टा विजय कुमार और विभिन्न विभागों के सदस्यों ने शपथ ली। इस अवसर पर कोयलामुड़ी राकेश को महासंघ का नया अध्यक्ष, पुट्टा विजय कुमार को महासचिव, कर्रा नरेंद्र रेड्डी को कोषाध्यक्ष, मोहन राज और रमेश को उपाध्यक्ष, कार्यकारी उपाध्यक्ष सी को नियुक्त किया गया। एच प्रसाद, एम संपत मडगला समेत विभिन्न विभागों के सदस्यों ने शपथ ली। कार्यक्रम की अध्यक्षता टीवी फेडरेशन के संस्थापक अध्यक्ष नागबाला सुरेश कुमार ने की। अतिरिक्त श्रम आयुक्त गंगाधर मुख्य अतिथि के रूप में Telugu television digital OTT producer council के अध्यक्ष ए प्रसाद राव, तेलुगु फिल्म उद्योग कर्मचारी महासंघ के अध्यक्ष अनी वल्लभनेनी, महासचिव पी एस एन डोरा, कोषाध्यक्ष वी सुरेश मौजूद रहे।
वरिष्ठ पत्रकार वीक्षणम पत्रिका के संपादक एन वेणुगोपाल के घर और नागरिक अधिकार नेता रवि शर्मा के घर पर एनआईए अधिकारियों की तलाशी समाप्त हो गई है। सुबह से ही तलाशी अभियान चलाया गया। वेणुगोपाल वीरसम नेता वरव राव के दामाद हैं।
बताया गया है कि उनके माओवादियों से संबंध होने के आरोपों की पृष्ठभूमि में तलाशी ली जा रही है। एनआईए ने हिमायत नगर स्थित उनके आवास पर तलाशी ली। साथ ही एलबी नगर के साई नगर कॉलोनी में रहने वाले रवि शर्मा के घर पर भी एनआईए की तलाशी खत्म हो गई है, क्योंकि उनके संबंध माओवादियों से हैं। एनआईए अधिकारियों ने घर की सभी किताबों और लैपटॉप की गहनता से जांच की। एनआईए ने रवि शर्मा का सेलफोन, बुकलेट और पैम्पलेट जब्त कर लिया है, लेकिन वेणुगोपाल ने एनआईए की तलाशी का जवाब दिया। उन्होंने कहा कि नयाम के धमकी भरे पत्रों पर किताबें लिखी हैं। एनआईए अधिकारियों ने वो किताबें और मेरा मोबाइल फोन जब्त कर लिया। एनआईए ने जांच की कि मेरा संबंध दीपक से था। वेणुगोपाल ने कहा कि वह अभी विरसम में नहीं है। एनआईए के अधिकारियों ने कहा कि वे प्रेस विज्ञापित के जरिए एनआईए की छापेमारी के संबंध में पूरी जानकारी देंगे।
रंगारेड्डी जिले के राजेंद्र नगर शिवरामपल्ली में माता के मंदिर में चोरी हो गई है। यह घटना शिवरामपल्ली विजयानंद ग्राउंड के सामने अम्मावारी मंदिर में हुई।
अज्ञात चोरों ने मंदिर का ताला तोड़कर आभूषण और हुंडी से नकदी उड़ा ली है। सुबह मंदिर में पूजा करने आए पुजारी ने बताया कि जब उन्होंने देखा तो मंदिर का ताला टूटा हुआ था। उन्होंने यह घटना की जानकारी स्थानीय पुलिस को दी। मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी गई है।